नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर टी सीरीज़ में आज आपको हम टी एटीन यानी कि टी अट्ठारह टी अठारह के अंदर अठारह ही कंटेंट्स हैं और एक से एक बढ़ करके और बहुत अच्छे कंटेंट्स हैं। ये कंटेंट्स आपकी निम्नलिखित तकलीफों को दूर करेगी। एक तो जिनका शुक्र क्षय हो गया है, क्षय का मतलब शुक्र बिल्कुल सूख करके और नहीं के बराबर रह गया है। शुक्र का मतलब वीर्य से। दूसरा शीघ्र पतन को ये ठीक करेगी और तीसरा स्वप्न दोष को ठीक करेगी और इंद्रिय की शिथिलता यानी कि लिंग की कमज़ोरी को ठीक करेगी और शारीरिक दुर्बलता को ठीक करेगी और नामर्दी जिनके अंदर पैदा हो चुकी है उनको मर्द बनाएगी। ये बहुत प्यारा नुस्खा हमने बहुत एक पुरानी बुक से निकाला है और आज हम आपको इसके कंटेंट्स मिलीग्राम के अंदर दे रहे हैं। तो ये एक गोली बनेगी जितने हम कंटेंट्स बताए हैं तो ये तीन सौ पैंसठ मिलीग्राम की एक इतनी बड़ी गोली बनेगी। तो इसकी डोज भी हम पहले बता देते हैं, एक से दो गोली रात को सोते वक्त एक घंटा पहले गाय के दूध से लें और दिन में भी एक से दो गोली ले सकते हैं, यानी कि इसकी खुराक दो गोली तक, एक से दो गोली, पहले एक गोली लें, उसके बाद अगर आपको लगे कि भी कम है तो दो गोली सुबह ले सकते हैं, दो गोली रात को एक घंटा पहले ले सकते हैं। दूध नहीं हो तो गुनगुना पानी से लें। और इस कोर्स को आप 21 और 31 दिन करें, इससे आपको पूर्ण कामयाबी मिलेगी। अब मैं इनके मिलीग्राम का ये जो मैं आपको कंटेंट्स बता रहा हूँ, तो ये आप आयुर्वेदिक की दुकान पे जाकर के बोल देना कि एक गोली के अंदर इतने कंटेंट्स हैं, इतने मिलीग्राम की एक गोली है। ऐसी हमें तीस दिन की साठ गोली या 120 गोली जितने भी चाहिए वो बनानी है, तो वो फौरन है जो आपको कैलकुलेटर पे वो आपको निकाल के दे देगा और एक गोली जितना पुड़िया बाँध के दे देगा। अथवा आप घर ला करके और उसके अंदर थोड़ा शहद डाल करके और गोलियाँ बना करके भी रख सकते हो। एक गोली का वजन तीन सौ पैंसठ मिलीग्राम, ऊपर में 500 मिलीग्राम तक की गोली ली जा सकती है। तो तीन सौ पैंसठ मिलीग्राम का हो गया, यूँ मान के चलोगे तीन रत्ती की एक गोली, तीन चिरमी होती है उसके बराबर की एक गोली। तो इस टी अठारह के मैं आपको कंटेंट्स दो बार बोलूँगा। मेरे को कहा गया कमेंट्स के अंदर और व्हाट्सएप के अंदर कि आप जो भी नुस्खा बताएँ उसका सामने वो कर दे में ताकि हम एक एक चीज लिख सके, बोली हुई बात हमें समझ में नहीं आती। तो मैं इस बात का स्वागत करता हूँ, ये वाजबी बात है, आपका अधिकार बनता है कि आपको एक एक चीज समझने का मौका मिले। लेकिन मेरे सामने कठिनाई ये है कि मैंने ये लिख रखी है, ये 18 कंटेंट्स हैं, तो मैं इसको कितने बड़े अक्षरों में लिखूं कि इसके अंदर दिख जाए, अथवा इस तरह की कोई टेक्निक हो <clears throat> तो मेरे को अवगत कराएं, मैं कोशिश करूंगा। फिलहाल मैं अभी 18 कंटेंट्स बोलता हूं। हाँ देखिए, शिलाजीत 40 मिलीग्राम, मिलीग्राम बोल रहा हूं, मिलीग्राम बहुत जरा सा होता है, 40 मिलीग्राम। प्रवाल पिष्टी 20 मिलीग्राम, बंग भस्म 20 मिलीग्राम, सुवर्ण माक्षिक भस्म 20 मिलीग्राम, गिलोय 20 मिलीग्राम, अश्वगंधा 60 मिलीग्राम, शतावरी 15 मिलीग्राम, गोखरू 15 मिलीग्राम, बला मूल 15 मिलीग्राम, आंवला 10 मिलीग्राम, अकरकरा 10 मिलीग्राम, जायफल 5 मिलीग्राम, कपूर 5 मिलीग्राम, लता कस्तूरी 20 मिलीग्राम, कोच के बीज की गिरी 90 मिलीग्राम और मकरध्वज 10 मिलीग्राम और स्वर्ण भस्म सिर्फ 1 मिलीग्राम और सहस्त्रपुटी अभ्रक भस्म 1 मिलीग्राम। तो ये कुल टोटल मिलीग्राम मैंने जोड़ा है तो तीन सौ पैंसठ होते हैं, यानी कि 120 मिलीग्राम की एक रत्ती होती है, तो आपके 3 रत्ती की 1 डोज बनी। वैसे आपको 100-200 गोली बनानी है। मैं ये कंटेंट्स एक बार फिर बोल देता हूँ। अब आप लिखना चाहें तो देखिए, आप लिख सकते हैं, खूब आराम से लिख सकते हैं, रिकॉर्डिंग को रोक के पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं। मैं इतना अभी भगवान की दया से 4-6 दांत है, इतना मैं अभी साफ बोल रहा हूं कि समझ में आ जाएगा। और एक कमेंट से मारने का शौक हो तो बात अलग। हाँ, शिलाजीत 40, परवाल पिष्टी 20, बंग भस्म 20, स्वर्ण माक्षिक 20, गिलोय 20, अश्वगंधा 60, शतावरी 15, गोखरू 15, बलामूल 15, आंवला 10, अकरकरा 10, जायफल 5, कपूर 5, लता कस्तूरी 20, कोच की गिरी 90, मकरध्वज 10, स्वर्ण भस्म 1, अभ्रक भस्म सहस्त्रपुटी 1। ये कुल 365 मिलीग्राम हुआ। ये जितनी क्वांटिटी है सब मिलीग्राम के अंदर है, ग्राम में नहीं है, मिलीग्राम के अंदर है। तो दोस्तों, ये नुस्खा आप काम में लीजिए। अब इसमें मैंने खूब देखा है, खूब अध्ययन किया है। इसमें करीब करीब सब बेस्ट से बेस्ट चीज़ें हैं। कोई स्वर्ण भस्म बहुत मामूली है, इतनी सी गए मिलीग्राम का मतलब एक वो बड़ा वो नहीं होता है, बिल्कुल मामूली है। और बाकी और चीज़ें कोई इतनी महँगी नहीं है, कुछ जड़ी बूटियाँ हैं और कुछ भस्में हैं। तो ये शुक्र से और शीघ्र पतन और स्वप्न दोष और इंद्रिय की कमज़ोरी और दुर्बलता और नामर्दी, इन सबको ये नुस्खा टी अठारह खत्म करेगा। आप इसका प्रयोग धड़ल्ले से कर सकते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, कोई बैड इफ़ेक्ट नहीं। इस प्रयोग को 21 से 31 दिन आप आराम से कर सकते हैं और 16 से लेकर के और ऊपर पिचहत्तर साल तक के ही इसको ले सकते हैं उम्र। बाकी जिनकी उम्र तेरह चौदह साल की है, उनको ये नुस्खा नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों, आप इसका फ़ायदा उठाइए टी एटीन का, और मुझको इसके गुणों से अवगत कराइए और मेरा वीडियो सब्सक्राइब कीजिए। Thanks.